इन्होंने बोला 24 घंटे में जो सिख लोग हैं, असली कट्टर लोग, गुरु गोबिंद सिंह जी सिंह है, उन्होंने वोट इसलिए डाल दिया। इन्होंने बोला पंजाब में बरगाड़ी कांड हुआ था, गोली चली थी वहाँ, कि हम वो सिखों का मुद्दा हल करेंगे, उन्होंने वोट डाल दिया। वो एक घर बैठे बिठाए इनको बानवे नाइन्टी टू एम एल मिल गए। केजरीवाल जी बहुत बढ़िया आदमी है, सीएम पंजाब बहुत बढ़िया आदमी है, लेकिन इस, इन दोनों की इतनी हैसियत औकात नहीं थी कि उनको घेर सकते। हम आए दिल्ली में इसलिए, सीएम के घर के बाहर धरना देना था आज सुबह आठ बजे नौ बजे, और दिल्ली कमिश्नर ने मुझे बोला कि दिल्ली में इलेक्शन हो रहा कोई स्कूलों कॉलेजों का, कि दो दिन आप धरना मत दो। और जो मोदी जी ने तीन और तीन तलाक वाला करा, बहुत बढ़िया करा, वो लड़कियों के साथ धक्का हो रहा था, बहुत बढ़िया करा। आज मोदी जी आपने तीन तलाक का कर दिया, आपका शुक्रिया। ये आरक्षण का कर दिया, बहुत बढ़िया। मोदी जी आज आपका, आपके हेडक्वार्टर में पार्टी के आपका बहुत बड़े लेवल पे शुक्रिया अदा हुआ। धर्म को छोड़ के मोदी जी, नड्डा जी और अमित शाह जी, अभी जो देश की बेरोजगारी है, भ्रष्टाचार है और नशा, तीनों को पकड़ लोगे मोदी जी तुम 20 साल कहीं नहीं जा सकते।
नमस्कार, आप देख रहे हैं saugandh tv और मैं हूं आपके साथ राधिका शर्मा। मुझे अभी अभी एक यहाँ पे शख्स मिले हैं जो कि भगत सिंह के गांव से हैं, खुद को वहां से गांव का बताते हैं। और साथ साथ में देखा जाए, देखा जाए कि भगत सिंह, राजगुरु सुखदेव और उम-, उधम सिंह की जो है इन्होंने तस्वीर लगाई हुई है। तो आइए इन्हीं से पूछ लेते हैं कि क्या वजह है जो इसको पहन के चले हुए हैं। क्या कहना चाहोगे?
मैडम जी, भगत सिंह जी, राजगुरु सुखदेव, ऊधम सिंह जी देश से शहीद है।
हाँ जी, जी
हमारे कम है, आप लोगों के ज़्यादा है, ऑफिसर लोग हैं उनके ज़्यादा है।
जी, जी,
वो देश के शहीद तो हैं, आप उसको शहीद बोलते हैं। पॉलिटिकल लोग, जैसे आज मोदी जी पीएम की कुर्सी पे बैठे हैं, वो जब कुर्सी पे नहीं थे वो भी गांव में आते थे, शहीद बोलते थे, हम पीएम बन जाएंगे, इनको शहीदी दर्जा दिलवाएंगे, इनके नाम पे छुट्टी कर देंगे। तो जब कुर्सी पे कोई बैठ जाता है फिर, फिर उसका ध्यान कम करते हैं।
अगर देखा जाए जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन हुआ था अभी, जिसमें मुद्दा उठाया गया था Hardeep Singh Nijjar का, जो कि कनाडा में जिनको, अ, मार दिया गया था और बोला गया था, यहाँ पे मुद्दा उठाया था कि इस तरह से चल रहा है, खालिस्तान बनाने की एक तैयारी चल रही है। क्या लगता है कि जिस तरह से बोला जाए जो सिखिज्म है वो एक खालिस्तान चाहता, तो क्या एक और टुकड़ा करने की फिराक में है कि भारत का एक और टुकड़ा कर दिया जाए?
ए, थोड़ी सी बात बोलता हूँ, लेकिन जो हम
ਤਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਜਿੰਨਾ ਵਧੀਆ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇੱਧਰ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਇੱਕ ਕੁਐਸਚਨ ਕੀਤਾ ਹੈ।
हाँ जी, ठीक है जी, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਜੋ ਤੁਸੀਂ।
जो आपने मुझे बोला कि मैं हिंदी पंजाबी छोड़ के हिंदी इसलिए बोल रहा हूँ कि पूरा जो देश के लोग हैं वर्ल्ड में रहते हैं हमारी बात सुनेंगे। जो हमारा दिल्ली आने का मकसद है, केजरीवाल जी और सीएम पंजाब, इनके जो कैंडिडेट जीते 92, उनके पास बेचारों के पास आपसे वोट लेना, आपके घर जाने के लिए डीजल के लिए पैसे भी नहीं थे।
अच्छा जी।
और ढाई सौ रुपये की दारू की बोतल लेते थे चार कैंडिडेट, पाइया पाइया लगाते थे ढाई सौ वाली, आज वो बीस बीस हज़ार वाली बोतल ले रहे। ये सीएम पंजाब में इसलिए बने, इन्होंने बोला था भगत सिंह के गांव में आके, भगत सिंह के पैरों में बैठ के बोला था सीएम मान जी ने, केजरीवाल जी ने, कि हम जीत जाएंगे पंजाब में, सीएम बन जाएंगे, चौबीस घंटे में अठारह साल के ऊपर लड़की है, अनमैरिड है, मैरिड है, उसको एक हज़ार रुपया लगा देंगे। सत्तर परसेंट लोगों ने इनको वोट डाल दिया। आज चालीस साल के जो ऊपर बाप है ना, आपका भी बाप है, आपका बाप बोलेगा मैं तो प्रियंका गांधी का हूँ, मैं तो सोनिया गांधी का हूँ, मैं राहुल जी का हूँ, मैं मायावती जी का हूँ, पार्टी के साथ जुड़े हुए, फंसे हुए, धर्म के नाम पे, जाति के नाम पे फंसे हुए। बच्चों को बेनती करता हूँ तो जो चालीस साल की कम उम्र के हैं कि मतलब ये जो इन्होंने वोट डाल दिया सीएम को एक हज़ार रुपये के नाम पे।
क्या मिल गया वो?
दूसरी बात, दूसरी बात, दूसरी बात, सीएम पंजाब केजरीवाल जी ने दोनों ने बोला चौबीस घंटे में हम पंजाब के किसानों को एमएसपी दे देंगे हर फसल पे।
जी।
केजरीवाल का मैसेज है, हमारे पास रिकॉर्ड है। नंबर तीन पे बोला था भगवंत मान जी ने, वो जो छोटे किसान हैं उन्होंने वोट इसलिए डाल दी, इनके कैंडिडेट गए भी नहीं किसी के पास, इसलिए डाल दी। जो अफीम डोडे खाने वाले हैं, नशे वाले, उन्होंने, इन्होंने बोला था चौबीस घंटे में हम अफीम की खेती चालू कर देंगे, वो चालू नहीं करा, वो नशा खत्म हो जाता पंजाब से।
अच्छा।
फीम और डोडे से मरता नहीं कोई भी, काम ज़्यादा करेगा। ये चिट्टा बिट्टा टीके ये तो नवर्द तीन साल के बाद, छः साल के बाद ऊपर, तो वो अफीम डोडे खाने वालों ने इसलिए वोट डाल दिया। इन्होंने बोला चौबीस घंटे में जो सिख लोग हैं, असली कट्टर लोग, गुरु गोबिंद सिंह जी सिंह है, उन्होंने वोट इसलिए डाल दिया। इन्होंने बोला पंजाब में बरगाड़ी कांड हुआ था, गोली चली थी वहाँ, कि हम वो सिखों का मुद्दा हल करेंगे, उन्होंने वोट डाल दिया। वो एक घर बैठे बैठाए इनको बानवे नाइन्टी टू एम एल मिल गए। अभी सीएम पंजाब केजरीवाल जी कह रहा हमने बादल को बड़े बड़े, कैप्टन को बड़े बड़े घेर दिए, वो इन्होंने नहीं घेरे। केजरीवाल जी बहुत बढ़िया आदमी है, सीएम पंजाब बहुत बढ़िया आदमी है, लेकिन इस, इन दोनों की इतनी हैसियत औकात नहीं थी कि उनको घेर सकते। जितने इनके घर के कीमत दोनों की थी, उससे ज़्यादा कीमत तो उनके बाथरूमों की है। वो पैसे से जीतते थे।
तो क्या लगता है जनता ने सहयोग दिया, अपनी अपनी सब सुविधा के अनुसार?
जनता ने सहयोग दिया अपने मतलब के लिए, हाँ जी, सुविधा के अनुसार। वो उसके बाद आज डेढ़ साल हो गया, जे केजरीवाल जी भोपाल में जाके बोल रहे, शिमला जाके बोल रहे, भगवंत मान जी ने पंजाब में जे कर दिया। अभी मैं उनके गांव से हूँ, जो सीएम ने बोला मेरे मोबाइल में सब रिकॉर्ड है। हाँ जी, हम आए दिल्ली में इसलिए सीएम के घर के बाहर धरना देना था आज सुबह आठ बजे, नौ बजे।
और दिल्ली कमिश्नर ने मुझे बोला कि दिल्ली में इलेक्शन हो रहा कोई स्कूलों कॉलेजों का, कि दो दिन आप धरना मत दो। और जो मोदी जी ने तीन और तीन तलाक वाला करा, बहुत बढ़िया करा, वो लड़कियों के साथ धक्का हो रहा था, बहुत बढ़िया करा।
लेकिन मैंने एक सवाल किया उन हाँ।
मैं अब आपका जवाब देता हूँ। दूसरा, मोदी जी ने जो आरक्षण का करा, बहुत बढ़िया हुआ। अभी पाँच चार दिन से दिल्ली में देख रहे हैं आरक्षण आरक्षण आरक्षण, किसी के घर में पीपे में आटा भी नहीं है, वो भी बढ़िया करा, माड़ा करा। आज मोदी जी आपने तीन तलाक का कर दिया, आपका शुक्रिया। ये आरक्षण का कर दिया, बहुत बढ़िया। मोदी जी आज आपका, आपके हेडक्वार्टर में पार्टी के आपका बहुत बड़े लेवल पे शुक्रिया अदा हुआ। लेकिन वो तो एक बात ही है, वो तो एक बात ही है।
बात ही है,
उससे मोदी जी अभी, मोदी जी, अमित शाह जी, जेपी नड्डा जी, तीनों लोग अभी हम ये आरक्षण को, इसको हम अयोध्या का मंदिर बनाएंगे, सिखों का गुरुद्वारा बनाएंगे। ना तो सिखों का धर्म कहीं भाग रहा, ना अयोध्या का मंदिर भाग रहा, ना शिव जी का भाग रहा। धर्म को छोड़ के मोदी जी, नड्डा जी और अमित शाह जी अभी जो देश की बेरोजगारी है, भ्रष्टाचार है और नशा, तीनों को पकड़ लोगे मोदी जी तुम बीस साल कहीं नहीं जा सकते।
कहीं नहीं जा सकते।
हाँ जी, दिल्ली में हम मोदी जी से यही मिलके बोलने आए हैं।
लेकिन मैं आपसे साथ साथ में बात करी थी, देखिए जी, खालिस्तान की बात करी थी, पीछे अमृतसर में बहुत फैला हुआ था कि खालिस्तान खालिस्तान।
मैं उस उसकी
जिन सिंहों ने जिन सिंहों ने सबसे ज्यादा देश की आज़ादी में अपना योगदान दिया, क्या वो एक खालिस्तान की मांग कर सकते हैं? सबसे बड़ी बात इस वक्त ये है।
देखो, ये जो खालिस्तान का मुद्दा है ना जी, ये कोई भी चैनल वाला नहीं पूछेगा जिस हिसाब से आपने बात पूछी है।
हाँ जी,
आप पंजाबी बोलते हैं, शायद पंजाबी हो गए, लेकिन ये मुद्दा पहले खालिस्तान का नहीं था।
हाँ जी, हाँ जी,
ये तो मुद्दा सीएम पीएम इंदिरा गांधी जी को सिखों ने मार दिया था। बेअंत सिंह पंजाब का सीएम है, उन्होंने मार दिया था। मैं आपके सामने बोल रहा हूँ, मुझे बहुत महंगा पड़ेगा। बेअंत सिंह का परिवार मुझे दूर से नमस्कार बाके पाँव हाथ लगाता, जो उसका बेटा मेंबर पार्लियामेंट है, लेकिन आपके सामने बोलने से वो दूर से भाग जाएगा, बुलाएगा नहीं मुझे। उस बात की कोई चिंता नहीं है। मैं क्यों, हम सोशल वर्कर हैं, बोलेंगे, बोलना नहीं था, आपने पूछा बोलेंगे। वो सिखों ने पीएम इंदिरा गांधी जी को मार दिया।
जी,
हम इनका पक्ष, मैं इनकी बात ही कर लेता हूँ। सीएम बेअंत सिंह जी को मार दिया और दूसरों को मार दिया, मान लेते हैं इनकी बात कि उन्होंने गलत करा। अगर उन्होंने गलत करा तो कोर्ट ने पंद्रह पंद्रह साल की उनको सजा दे दी।
सजा, उन्होंने जो अपनी सजा है वो पूरी भुगती है।
उन्होंने अपनी सजा तेरह चौदह साल की पूरी कर ली। सजा पूरी करने के बाद सजा कितनी थी? तेरह साल की। अभी उसको जेलों में बैठे कितने हो गए? तीस साल हो गए।
अच्छा,
उनको तीस तीस साल हो गए जेलों में बैठे, सजा थी पंद्रह साल की, उन्होंने गुनाह करा, गलत बात है, अगर करा तो सजा पूरी कर ली, उसके बावजूद भी उनको बीस बीस साल फालतू हो गए, फालतू हो गए, उनकी बात कोई सुन नहीं रहा। तो फिर जो सिखों के अंदर कुछ लोग क्रिमिनल है, जो काम नहीं करना चाहते, जो ज़िंदगी में संघर्ष नहीं करना चाहते, जो ट्रक की ड्राइवरी नहीं कनाडा जाके करना चाहते, वो वहाँ लीडर बन गए। उन्होंने बोला खालिस्तान चाहिए मुझे। जो वहाँ आप जैसे लोग, ये बच्चे लोग, ये लोग काम करने वाले हैं, वहाँ पंजाबी बैठे हैं, वो उनको चंदा दे रहे हैं, वो चंदा लेके वो चंदा लेके अपना जुगाड़ फिट कर रहे हैं। किसी ने वहाँ दो सौ ट्रक बनाया, किसी ने चार सौ होटल बनाया, वो ऐसे कर रहे हैं। वो एक बारी बोल देते हैं खालिस्तान चाहिए, वो खालिस्तान इधर बन जाए, वो जहाँ आके नहीं रहेंगे, जहाँ का तो पानी भी नहीं पियेंगे, वो तो पाँच सौ वाली बोतल पीते पानी की, हाँ जी, और पचास हज़ार की दारू की बोतल पीते होंगे।
अच्छा,
तो ये बात मैं बोल रहा हूँ ना आपके सामने, सुरक्षा रात को ही मेरी और बढ़ जाएगी, लेकिन वो टाइट करेंगे मुझे, बोलना नहीं चाहता था, बोल रहा हूँ, मुझे डर भी कोई नहीं है। फिफ्टी के ऊपर के हो गए, मरना तो है, ऊपर तो जाने कोई दिक्कत नहीं। लेकिन वो जो सिखों, जो हमारा धर्म है, हमारा नहीं है, आपका भी है, जो सिख धर्म है, आप देश में कोई कलकत्ता से आया, जहाँ कोई दिल्ली से, कोई कहीं कहीं भी आप जाओगे, आपको हर शहर में गुरुद्वारा मिलेगा। आप स्टेशन पे उतरो, वहाँ उतरो, बोलोगे बाबा जी, बाबा जी कितना भी वो माड़ा होए, आप एक बारी बोलोगे ना हाथ जोड़ के बाबा जी वो मुझे काट रहा, वो पकड़ रहा, वो बाबा जी चाहे कितना बदमाश होए आपको पकड़ के लेके गुरुद्वारे में जाएगा, बेटा बैठो इधर, वहाँ लंगर मिलेगा, तीन चार दिन तो पूछेगा नहीं कोई भी, उसके बाद पूछोगे क्योंकि क्रिमिनल बहुत बड़ा हुआ, काट वाट के वहाँ रहते हैं। ये लोगों ने कुछ ने वहाँ खालिस्तान की मांग चालू कर दी। हाँ जी, जो अभी ये निज्जर जी का कांड है, जे मतलब जो हुआ उसको मारा, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया नहीं करा।
हाँ जी,
जो ट्रूडो ने बयान दे दिया, जो बयान दिया, हम तीन दिन पहले सबसे पहले आए, हम वहाँ उनके लेटर देने गए, हमारी भी कमेटी रजिस्टर्ड है सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट से, केंद्र सरकार पंजाब सरकार से, कि आपने माड़ा करा।
ट्रूडो ने जो बयान दिया,
अगर उसने जो बयान दिया वो खाली वोटों को लेकर, वो राजनीति एक, हाँ जी, ट्रूडो बहुत समझदार व्यक्ति है, बहुत बड़े देश का एक प्राइम मिनिस्टर है, लेकिन जो उसने बयान दिया ना वो बहुत गलत है, बहुत गलत है, उसको देश के साथ नहीं बिगाड़नी चाहिए। खाली दो चार हज़ार लोगों के पीछे लग के उसने बयान दिया। जो खालिस्तान है हम उसके समर्थक नहीं हैं, हम तो भारत माता की जय, हम तो देश में रहने वाले लोग हैं, हम मेहनती लोग हैं, जिम्मेदार लोग हैं, तो हम मेहनत करने वाले लोग हैं। ये जो वहाँ हो रहा ना काटा पीटा, जे हाँ, एक बात मैं आपको और भी बोलना चाहता हूँ, ये बहुत दूर तक हमारी बात जाएगी, मुझे गालियाँ वालियाँ बहुत आना चालू हो जाएगा आपके थ्रू। तो ये जो वहाँ कनाडा में काटा पीटी हो रही है ना, ट्रूडो जी बोल रहे कि ये मोदी जी बाहर देश करवा रहा, ये ये वो नहीं, मोदी जी नहीं करवा रहे, ये पता कौन करवा रहा? ये करवा रहा मेरे भाई जी जे करवा रहा जो देश के वर्ल्ड में सिख लोग रहते हैं, मैं सबके आगे बेनती करता हूँ इस मुद्दे के संबंध में पंजाबी लोगों, मेरे सिख बहन भाइयों, सब भड़को मत। ये काटा पीटी मैं आपको बता रहा हूँ कौन कर रहा, इसकी कभी भी आपने जांच कर लाना, मोदी जी जांच करवा लें, वो करवा लें, ट्रूडो जी, ये इसका एंड क्या निकलेगा। ये जो आगे वाले लोग हैं, एक गुरुद्वारे संभाल रखे इन लोगों ने वहाँ, उनमें आप जैसे हमारे जैसे लोग इन जैसे काम करते हैं, जाके बीस डॉलर बीस डॉलर डाले, दस डॉलर डाले, एक बारी बोल देते हैं खालिस्तान चाहिए मुझे, हमने वहाँ इतना असला भेजना, वो करना है, चंदा दो, पैसे इकट्ठे कर लिए, वो एक ने पैसे ज़्यादा ले लिए होएगे, जिसको कम मिले उसने गोली मार दी। ये है,
ये करवा रहे हैं। मतलब देखा जाए तो जो अपने साथी हैं वही कहीं ना कहीं ये सारी चीजें करवा रहे हैं।
वही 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 आपके घर में चोरी हो जाए, हमने धरना दिया इधर मोदी के, हमारे घर में वहाँ के कुछ लोग कह रहे थे धरने पे ना जाए, एक तो इनकम टैक्स वालों से मेरे अकाउंट बंद करवा दिए, दूसरा हमारे घर में चोरी होगी, पड़ोस वालों ने फ़ोन कर दिया आपके घर में ताले तोड़ लिए।
जिस हाँ जी, हाँ जी,
मैं कोई बात नहीं, हमारा घर बहुत बड़ा है, हम पहले सोच के आए थे जो अगर चोर आ भी जाएंगे, सोना वोना कुछ नहीं उठाया, पैसे निकाल के गले से बाहर गिर दिए, सोना उठा कुछ पेपर ढूंढ रहे थे वो खाली मुझे इसलिए कि चोरी इसलिए करा हमारे घर कि मैं यहाँ से वहाँ भाग जाऊँ।
यहाँ से वहां भाग जाए।
हाँ जी, बारह तोले सोना था निकाल के बाहर गिर दिया, सत्तर हज़ार रुपया पड़ा था निकाल के बाहर गिर दिया। वो इसलिए मुझे बुलाया कि वहाँ ऐसा हो जाए। मेरा आपसे कहने का मतलब कि इसका जब भी एंड निकलेगा, मतलब मुझे पुलिस ने बोला आपको आपको किसके ऊपर शक है, मैंने किसी का नाम नहीं लिया, मैंने किसी का नाम नहीं लिया, मुझे मालूम था ये मेरे अपने लोग होएंगे। तीन महीने बाद कुछ लोग मेरे घर आए, मेरी दारू पी, दारू पी के एक दूसरे को बोलता अभी इसको फिर ठोकना पड़ेगा, उस दिन तो कम ठोका भी ज़्यादा ठोकेंगे, सब कुछ उठा के लेके जाएंगे। मैं उसके पैरों में रिकॉर्डिंग के लिए रखा हुआ था सारा कुछ, कैमरे लगे हुए थे, खुफिया कैमरे, रिकॉर्डिंग हो गया। मैंने उसको दूसरे दिन उसके बच्चों को भी बुला लिया, घरवाली को बुला लिया, ये रिकॉर्डिंग पुलिस को दे दूं तेरा क्या बनेगा, ये भी आपके सामने पहली दफ़ा बोल रहा हूँ। वो मेरे पाँव हाथ गोडी हाथ, लेकिन मैंने आगे कभी नहीं बताया, आज पहली दफ़ा मुंह से निकल गया।
जी जी जी, वो तो अपने ही होते हैं, अगर फैलाने वाले भी होते हैं तो अपने ही होते हैं, बाहर का करने कोई नहीं आता।
हाँ जी, मैं क्या मर जाएगा, मतलब उसको जो मारने वाले हैं उनके अपने ही निकलेंगे। और मोदी जहाँ से जाके उसको कटवाएगा, बाहर देश इसको क्या जरूरत है।
हाँ, अपने ही निकलेंगे।
मुझे लगता।
बात की जाए कनाडा के और भारत के रिश्तों की, तो इसमें जिस तरह से बोला गया भारत का कोई हाथ नहीं है, आपकी क्या राय? अपनी राय हमारे साथ जरूर साझा करें। इन्हीं सब खबरों के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ, देखते रहिए saugandh tv। कैमरामैन अंकित के साथ राधिका शर्मा।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।